हाँ जी दोस्तों स्वागत है आपका second series में और इसमें भी हम for next पे बात करने जा रहे हैं तो मैं insert करता हूँ एक module और आईए for next पे बात करते हैं यही pattern को आप थोड़ा सा अलग तरीके से भी बना सकते हैं इस पे बात करते हैं ठीक है मैं इसको delete करता हूँ तो पिछले series में हमने range command यूज की थी अब आप क्या करने जा रहे हैं तो मैं for next example 1 के नाम से यह macro बनाऊँगा आपको याद होगा मैंने introduction series में एक आपते cells command discuss की थी तो आप cells command भी यूज कर सकते हैं ठीक है तो उसके through अगर आपको 12345678910 प्रिंट करना हूँ तो आप क्या से करेगे तो सबसे पहले हम अपना declare variable करते हैं let's say मैं var इस वार कोई variable declare करता हूँ var as byte ठीक है और हम मैं इसको चलाता हूँ for var equals to 1 to 10 इसी तरीके से हमने code लिखा था आपको याद होगा राइट अब इसके अंदर का program हमने लिखना है ठीक है अब मैं क्या करने जा रहा हूँ मैं लिख रहा हूँ cells पिछली बार हमने range command यूज़ किया था row number अब आपको मालूम है कि row number आपका हर cells का change होगा तो उसके लिए एक आपको variable चाहिए होगा जो जब यह loop चले तो 12345 करता रहे क्योंकि row number आपकी बढ़नी चाहिए तो मैं यहां पर वैर को यूज़ कर सकता हूँ क्योंकि मेरा वैर 1210 चलेगा और 1234 करके वो एके करके बढ़ेगा तो मैं यहां से अपनी row जो है वो डैनलिक कर लूँगा उसके बाद आप column number देंगे column number आपको AP रहना है तो आपको यहां पर कोई परिशानी नहीं है आप इ यह आपका code हो गया अगर आप इसको अभी run करेंगे तो आप देखें मैं इसको run करता हूँ सबसे पहले 10 times ही run होगा यह बात sure होगी यह बात lock कर दी हमने आप जब वो 10 times run होगा तो होगा क्या कि जब आपका पहला वैर होगा वो 1 होगा 1,1 का मतलब कि आप 1st row में है और 1st column में है यह हम पहले कर चुके हैं तभी मैंने कहा था कि basic सीखना बहुत जरूरी है और यहां पर आपका वायर का 1 होगा तो यानि आप कह रहे हैं row number 1, column number 1 में यानि कि A1 में आपको जो अभी value print करनी है वो है 1 तो आप इसको run करें उसके बाद next वायर आ गया next वायर आपको पत तो यानि कि अब second row पे यानि A2 पे आपका two print होगा तो यह वायर में हम दुबारा से इस एक ही variable से तीन-तीन काम कर रहे हैं हम loop भी चला रहे हैं हम row numbers भी one by one change कर रहे हैं और दूसरी तरफ हम जो value print कर रहे हैं वो भी हम वायर के through ही कर रहे हैं ठीक है तो इस तरीके से आप य change command यूज नहीं की है ठीक है अब यहां पर आप लोगों का मुझे पता है एक question होगा अगर नहीं है तो मैं फिर भी आपको बताता हूं कि अगर मुझे यहां पर मान के चले where नहीं use करना है तो हम इस code को कैसे बनाएंगे ठीक है तो कोई problem नहीं है आप इस code को दुबारा लि माई रो के नाम से एक variable बना लेते हैं ठीक है माई रो और column के लिए तो one ही रहेगा और इसके लिए भी हम एक नया variable बना देते हैं जिसका नाम मैं रख देता हूं print underscore val ठीक है अब दिखिए अब आपको इनको declare करना होगा तो मैं इनको declare करता हूं आपके लिए एक नई information आप एक line में भी सारे variables declare करते हैं कर सकते हैं ठीक है आपको dim bar bar use नहीं करना है आप ऐसे लिख सकते हैं row as byte याद लखिए मैं byte इसलिए use कर रहा हूं क्योंकि 255 के अंदर है ठीक है print val as byte ठीक है byte या long जो भी आपने देना है यह ज़रूरी नहीं कि सारे byte ही हो कोई भी वो depend करता है क लेकिन आप देखा इससे space बच गया आपके code का तो आप एक line में भी सारी statements लिख सकते हैं ठीक है तो अब देखे इसमें अब आपको समझना होगा एक बात कि जब आप ये code start करेंगे तो क्या होगा जब मैं ये code start करूंगा अब हमारे पस तीन variable होगे वैर होगया myrow printval तो अ लाइन दस बार मुझे रन करनी है step by step है लेकिन जब आप इसको first time यहां run करोगे क्या होगा error आजएगा application defined object defined error जो आपने ये cell object declare किया है ये VBA को समझ नहीं आया उसका reason मैं आपको बता देता हूँ अगर आपको पहले समझ आ गया होगा क्योंकि आप local window पूरी story बता रही है local window पे अगर आप ध्यान रखे तो आपको काफी चीज़ा है यहां से clear होजेंगी देखिए मेरा local variable जो my row है जो मैं यहां पर use कर रहा हूँ वो zero है आप कैसे Excel को भोल सकते हैं कि आप zero row पे जाएं क्या Excel में कोई zero row होता है guys नहीं होता ना तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब my row को one होना चाहिए था right okay उसके बाद यह भी zero है क्या आप यहां पर zero print करना चाहते थे बिल्कु नहीं मैं यहां पर one print करना चाहता था तो इसका मतलब आपको दोनों variables को loop से पहले VBA को बताना पड़ेगा कि इनकी जो values हैं वो मैं देने जा रहा हूं one तो मैं दोनों variables की value यह पर one दे देता हूं ठीक है अब आगे बढ़ते हैं ठीक है अभी भी code में problem है बढ़ फेस करते हैं तब भी समझ आएगा my row one हो गया print value one हो गया local window पर आपने देख लिया ठीक है दस बार code run होगा अब जब यह first time run होगा my row है आपका one one comma one right यानी a one क्या print होगा one very nice होना चाहिए बिल्कुल हो गया अब next loop चलेगा यानी var की value होजेगी two मैं लगा second time loop run होने जा रहा है अब क्या होगा guys अब क्या है my row वो तो अभी भी one है print क्या करना है वो तो अभी one है तो तो हुआ क्या एक ही cell को बार-बार overwrite करते रहें गया क्योंकि आपका row change ही नहीं हो रहा है पहले वो change हो रहा था यहां पे क्योंकि हमने var के साथ उसको link कर दिया था और next var हमेशा one two three four करता रहता है तो हमें यहां पर परिशानी नहीं थी इसलिए मैंने उसको यहां use किया थ आप बोल दें VBA को कि मैं my row को plus one करने जा रहा हूं print val को plus one करने जा रहा हूं ठीक है simple match है ऐसी हम match में लिखते हैं x equals to x plus one तो अगर x five है तो नहीं x क्या हो जाएगा six राइट ऐसी लिखते हैं तो my row equals to my row plus one का मतलब यह है कि जो my row आपका one होगा first time वो one plus one होके two हो जाएगा जब next time यह loop दुबारा यहाँ आएगा तो my row होगा two तो two plus one होजेगा three और similarly print val पे आपका यह चलेगा ठीक है अब हो सकता है आप लोग यह सोच रहों कि यहीं अच्छा code है बात अच्छे और बुरे जी नहीं है दोस्तों बात यह है कि आपको एक नहीं चीज पता लग रही है वो सकता है आप इसको ना यूज करो यहाँ पर किसी और code में यह यूज करना पड़ जाए तो इसलिए याद रिखिए variable को increment इस तरीके से कराया जाता है तो अब मैं code को run कर रहा हूं और देखते हैं क्या होने वाला है तो local window पे नज़र बनाए रखें var1 my row 1 print value 1 तो सबसे पहले की loop दुबारा run हो मैंने my row को 2 कर दिया local window पे आपने देखा printval पे भी हमने इसको 2 कर दिया क्योंकि इसमें 1 add कर दिया अब second time जब loop रन होगा अब आपका my row 2 my row क्या हो चुका है 2 यह क्या हो चुका है printval 2 ठीक है यानि 2 print होगा लेकिन कहां होगा row number 2 और column number 1 और और वो देखें इसको ध्यान से आपका cursor नहीं move हो रहा cursor even पे पड़ा हो है क्योंकि मैं कहीं पे भी dot select use नहीं कर रहा हूँ ठीक है तो इस गलत फैमी में आप ना रहें कि अगर आपको किसी cell पे कोई value print करनी है तो पहले उसको select करना होगा नहीं dot value आप कहीं से भी चला सकते हैं अग अगर मैं अभी इसी code में एक line लिख दूं range a10 dot value equals to 55 तो cursor यहीं रहेगा आपका जब तक आप उसको move नहीं करेंगे dot select use करके लेकिन a10 में value भी print हो जाएगी ठीक है तो इसी तरीके से अब आपका myrow हो गया 3 local window बेर देखते रहें print value हो गया आपका 3 तो जब यह आपका 3 3 हो हो गया अब next time जब आपका myrow चलेगा myrow भी आपका 3 हो गया क्योंकि next का काम ही है कि इस variable को ak करके increment करते रहें ठीक है तो यह guys इस तरीके से पूरा code चलता रहेगा और इस तरीके से आप 3-3 variables भी use कर सकते हैं ठीक है plus one वाला concept आपके लिए नया होगा यह हम बहुत जगा loops में यूज करते हैं तो यह 10 times चलेगा और finally I think अब यह last time चल रहा है और code आपका खतब ठीक है तो यह इस तरीके से आप loops बना सकते हैं तो बने विए series के साथ channel को share करें subscribe करें और like जरू करें comments की wait रहेगी मैं मैं मिलता हूँ आपसे series no.3 में और हम आगे for next पे बात करते हैं thank you so much बाइ